मोवी की सुरुवात में हम डॉक्टर स्ट्रेंज को एक खतरनाक क्रियेचर से लड़ते हुए देखते हैं उसके साथ एक लड़की भी होती है और उसी को वो उस मॉंस्टर से बचाने की कोसिस कर रहा होता है पर उस मॉंस्टर के आगे स्ट्रेंज की पावर कमजूर पढ़ र मॉंस्टर को बचाने के लिए उसे उसकी कुर्बानी देनी होगी पर तभी वो मॉंस्टर स्ट्रेंज को पकड़ कर उपर उठा देता है और उसे मार कर वही नीचे पटक देता है उसके बाद वो मॉंस्टर उस लड़की को पकड़ कर उसके पावर को छीनने लगता है पर और अपनी एक्स गर्लफेंड क्रिस्टीन की साधी में पहुँचता है वहाँ वो क्रिस्टीन से कहता है कि वो सौरी फील कर रहा है क्योंकि उसने उसकी केयर नहीं की पर वो इस बात से खुस है कि उसे वो मिल गया जिसके साथ वो खुसी से रह सकती है तभी बार सहर में किसी का हमला होता है और अस्ट्रेंज सहर को बचाने के लिए जाता है वहाँ एक बड़ा सा अक्टोपस एक बस को उठाय हुए था जिसमें एक लड़की थी अस्ट्रेंज उस लड़की को उस बस से बाहर निकालता है और उसं अक्टोपस से लड़ने लगता है अस्ट्रेंच उस लड़की को देखकर केहता है कि साइद वो उससे पहले भी मिल चुका है ये वही लड़की थी जिसे उसने कल्स अपने में देखा था तबी वो अक्टोपस अस्ट्रेंच को पकड़कर पास के बिल्लिंग में फेक देता है जहां वो बेहोस हो जाता है वो फिर से उस लड़की को पकड़ लेता है तब ही वहाँ वॉंग आकर उसे उससे बचाता है और उस मॉंस्टर से लणने लगता है पर बहुत जल्द वो वॉंग को भी अपने टैंटिकल्स में जकड़ लेता है और दुबार उस लड़की के पीछे जाता है पर अस्टरेंज का कोट उसे इस बार उससे बचा लेता है और तब तक अस्टरेंज भी वापस आ जाता है और वॉंग को उससे छुड़ाता है वो दोनों मिलकर अब उसका मुकाबला करने लगते हैं पर वो दोनों उसके आगे कमजोर पढ़ रहे थे इस बार उसने अस्टरेंज को अपने टैंटिकल्स में जकड़ लिया था जिसकी वज़े से वो कुछ नहीं कर पा रहा था तब ये स्टरेंज का कोट उरता हुआ आता है और अक्टोपस की आँख को ढख लेता है अस्टरेंज तुरंत वहाँ एक पोल की मदद से उस अक्टोपस की आँख बाहर निकाल देता है जिसकी वज़े से वो वही मारा जाता है उसके बाद अस्टेंज उस लड़की से पूछता है कि वो कौन है और उसने उसे अपने सपने में कैसे देखा वो लड़की उसे बताती है कि वो उसका सपना नहीं बलकि एक दूसरा यूनिवर्स था जिसमें उसका ही एक अलग वर्जिन उसके साथ एक मौन्स्टर से उसे बचा रहा था वो उसे बताती है कि वो आक्टोपस उसे किड्नैप करना चाह रहा था क्योंकि कुछ डेमन्स हैं जो उसके पावर्स को छीनना चाते हैं वो बताती है कि उसके पास किसी भी यूनिवर्स में ट्रैवल करने की पावर है, पर वो उस पावर को कंट्रोल नहीं कर सकती है, जब भी उसे कभी डर लगता है तब वो पावर अपने आप एक्टिवेट होने लगती है, और मल्टिवर्स के पोर्टल खुलने लगते हैं अस्ट्रेंज उससे पूछता है कि कोई तो रास्ता होगा उन डेमन्स को हराने का वो कहती है कि एक बुक है बुक अव वेसांटी जिसकी मदद से वो डेमन्स को हरा सकते हैं वोंग कहता है उस बुक तक पहुँचना लगबग नामूमकिन है पर वो लड़की कहती है कि वो अस्ट्रेंज के साथ उस बुक तक लगबग पहुँच चुकी थी पर डेमन्स ने आके उन्हें रोक दिया और वो यहां इस यूनिवर्स में आ गई अस्ट्रेंज कहता है कि यह रियल नहीं हो सकता क्योंकि यह सिर्फ उसका एक सपना था वो लड़की उसे पुरूफ के तोर पे दूसरे यूनिवर्स के अस्ट्रेंज की लास को दिखाती है जो उसके साथ यहां आ गई थी यह देखकर अस्ट्रेंज और वोंग को भी अब उस लड़की पे भरोसा हो जाता है कि वो जो कह रही है वो बिल्गुल सही है अस्ट्रेंज वोंग से कहता है कि इस लड़की की जान पे बहुत खत्रा है उन्हें इसे सेफ रखना होगा वांग उस लड़की से उसका नाम पूछता है वो अपना नाम उन्हें अमेरिका चैविस बताती है वांग उसे उनके साथ कमर ताज चलने को कहता है क्योंकि वहाँ वो सेफ रहेगी वो अश्ट्रेंज की लास को वहीं दफना देते हैं आगे हम वांडा को देखते हैं जो अपने दोनों बच्चों के साथ घर पे इंज्वाई कर रही होती है पर ये सब उसका सिर्फ एक सपना था जिसे वो वास्तविक्ता में बदलना चाहती थी वो अपने गार्डेन में फूल तोड रही होती है तभी उससे मिलने अस्ट्रेंज आता है वो उससे मल्टिवर्स के बारे में पता करने आया था वो उससे बताता है कि उसके पास एक लड़की आई है किसी दूसरे यूनिवर्स से और कुछ डेमन्स उसके पीछे पड़े हुए हैं जो उसके powers को हासिल करना चाते हैं वो लोग उसे कमरताज लेके आये हैं ताकि वो फिलाल सेफ रह सके अस्ट्रेंज वांडा से कमरताज आकर एक बार उस लड़की से मिल लेने को कहता है वांडा उससे कहती है कि तुम अमेरिका को यहां उसके पास क्यों लेकर नहीं आ जाते वो उसके साथ सेफ भी रहेगी पर अस्ट्रेंज सोच में पढ़ जाता है क्योंकि अभी तक उसने वांडा को उस लड़की का नाम नहीं बताया था पर उसे पहले से उसका नाम पता था पर तब वन्डा उसके सामने से सारा इल्यूजन हटा देती है वन्डा अब असकालेट विच बन चुकी थी अस्ट्रेंज देखता है उसने डार्क होल्ड बुक को खोल लिया था जिसकी वज़ा से उसकी सक्तियां उसी पे हावी हो गई थी वन्डा उससे कहती है कि इस बुक की मदद से उसके पास वो सब वापस आ सकती है जो कभी उसका हुआ करता था वो कहती है कि वो इस यूनिवर्स को छोड़ देगी और वहाँ चली जाएगी जहां वो अपने बच्चों के साथ रह सकती है इस पर अस्ट्रेंज कहता है कि उसके बच्चे कभी रियल नहीं थे उसने उन्हें अपनी मैजिक से बनाया था और अगर वो ऐसा करती है तो ये नेचर के लौक का उलंगन होगा और अगर उसने चैविस से उसका पावर छीन लिया तो वो जिन्दा नहीं रह पाएगी वांड़ उससे कहती है कि तुम्हें नहीं लगता तुम्हारे मुँसे ये नेचर के लौक के उलंगन वाली बात सहीं नहीं लगती क्योंकि उसने भी तो वही किया था था ये उसको टाइम स्टोन देकर तुम्हें नहीं को तोड़कर हीरो बन जाते हो और अगर वो ऐसा करे तो वो उसके लिए दुस्मन बन जाती है वो कहती है कि अच सुरई डुबने के पहले वो लोग 24 को सांति से उसके हवाले कर दे और उसके बाद वो उसे कभी नहीं दिखेगी अश्ट्रेंज कहता है कि क्या होगा अगर वो ऐसा नहीं करते वो कहते है कि फिर उसे लेने वांडा नहीं बलकि असकालेट वीच आएगी अस्ट्रेंज कमरताज जाकर वांग को सारी बात बताता है अस्ट्रेंज सबसे कहता है कि अगर सकालेट वीच को चैविस की पावर मिल गई तो वो पूरे मल्टिवर्स को गुलाम बना देगी वांग अपने सारे आदमियों को उसे रोकने के लिए तयार होने को कहता है सारे लोग कमरताज की फाज़त के लिए अपने अपनी पोजीसन ले लेते हैं और तभी कुछ दिरबाद पूरे कमरताज के आसपास काला धुआ उटने लगता है और वांडा उनके सामने आती है अस्ट्रेंज जाकर उससे बात करता है और उसे ये सब रोकने को कहता है पर वो नहीं मानती है और अस्ट्रेंज को अपने रास्ते से हट जाने को कहती है क्योंकि वो अपने बच्चों के पास जाने के लिए वो किसी भी हद तक जा सकती है वो अस्ट्रेंज पे हमला करती है पर उसके आगे कमरताच के लोगों ने एक मजबूत सिल्ड बना दिया था जिस पे वांडा का कोई पावर काम नहीं करता है वो कमरताच पे भी हमला करती है पर हर जगा उन लोगों ने सिल्ड बनाई हुई थी वांडा अपनी दूसरी चाल चलती है वो वहां एक आदमी के दिमाग में जाती है और उसे वहां से भागने को कहती है जिसकी वज़ा से उनका सिल्ड तूट जाता है और उसके बाद वांडा वहां पे हमला करती है कुछ देर तक वो सब वांडा के वार को जहिलती है पर बहुत जल्द वो सब उसके आगे हार जाते हैं वो वहाँ सब कुछ तबाह कर देती है पर तब तक अस्ट्रेंज उस लड़की को बचाने के लिए उसे वहाँ से कहीं और छुपा देता है और खुद जाकर वांडा के सामने खड़ा हो जाता है वो वांडा को मिरर इल्यूजन में फसा देता है जहां उसके पावर्स भी काम नहीं कर रहे थे पर वो अपने रिफलेक्शन के थुरू उन तक पहुँचने की कोसिस करने लगती है अस्ट्रेंज और वांग जल्दी से वहां के सारे रिफलेक्शन वाली चीजों को ढखने लगते है पर किसी तरह वांडा उन तक पहुँचने में सफल रहती है वो उन सबसे कहती है कि चाहे वो कितनी भी कोसिस कर ले वो उसे उसके बच्चों के पास जाने से रोक नहीं सकते वांडा उन सबको बहुत सारे उनिवर्सेस दिखाने लगती है जहां वांडा अपने बच्चों के साथ रह रही है अश्ट्रेंज कहता है जिस universe में तुम जाओगे वहाँ के वांडा का क्या होगा क्या वो उसे उसके बच्चों के साथ रहने देगी और अश्ट्रेंज वांडा पे हमला कर देता है पर उसके power वांडा के सामने कुछ भी नहीं थे वो अस्ट्रेंज को दूर फेक देती है वोंक को भी वो मार कर वहीं बेहोस कर देती है और चैविज को पकड़ कर उसकी पावर को उससे निकानने लगती है चैविज की डर की वज़ा से वहां किसी और यूणिवर्स का पोर्टल खुलने लगता है और तबे एस्टेंज धक्का देकर चैविस को लेकर उस पोर्टल में कूज जाता है और वो दोनों कई सारे युनिवर्सेश को पार करते हुए एक युनिवर्ज के न्यूयॉर्क सहर में पहुंचते हैं अस्ट्रेंज चैविस से कहता है कि उन्हें यहां से वापस उनके यूनिवर्स में जाना होगा पर चैविस कहती है कि वो पोर्टल खोल नहीं सकती क्योंकि उसके पावर पे उसका कंट्रोल नहीं है अस्ट्रेंज उससे कहता है कि उसका दूसरा वर्जन इस यूनिवर्स में जरूर होगा, वो सायद उसकी मदद कर सके, पर चैविस कहते हैं कि यहां उसका कोई दूसरा वर्जन नहीं है, क्योंकि वो खुद उसी यूनिवर्स की है, वो कहते हैं कि वो अस्ट्रेंज के दूसरे वर्जन को ढूंड कर बुक वेसेंटी का पता लगा सकते हैं, और सायद वो वंड़ को रोक पाए, वो दोनों अस्ट्रेंज के दूसरे वर्जन को ढूंडने निकल जाते हैं, वहां रास्ते में उन्हें एक मसीन निखाई देती है, जो लोगों की पुरानी यादों को वापस दिखाती थी, अस्ट्रेंज उसमें देखता है जब वो क्रिष्टिन के साथ डेट पे गया था, उस दिन क्रिष्टिन ने उसे एक गड़ी गिफ्ट किया था, ये देखकर वो थोड़ा इमोशनल हो जाता है, चैविस भी अपने यादों को देखती है, जिसमें उसके साथ उसकी दोनों मॉम्स होती है, पर उसकी डर की वज़े से वहां कई सारे मल्टी वर्सेस पोर्टल खुल जाते हैं, जिससे उसकी मॉम्स किसी और यूनिवर्स में चली जाती है, और वो किसी और में, अस्ट्रेंज उससे कहता है कि एक दिन वो जरूर अपनी मॉम्स से मिल पाएगी, वो दोनों बात करते हुए अस्ट्रेंज के घर के पास पहुँ जाते हैं, उन्हें वहाँ डॉक्टर स्ट्रेंज के स्टैचू दिखाई देती है, जिस पे लिखा होता है कि वो थैनोस से लड़ते हुए मारा गया, तभी वहाँ उन्हें कालमोडो दिखाई देता है, जिसने स्ट्रेंज को पहली बार कमरताज पहुँचाय था, वो स्ट् इन्वर्स के अपने दूसरे वर्जन में फ्रजेक्ट कर सकता है, और उसकी बॉड़ी को पोजेस करके अपनी तरीके से इस्तिमाल कर सकता है, यह पोसेशन पर्मानेट नहीं होता है, पर इससे वो उस रियलेटी में काफी डैमेज कर सकते हैं, और अभी तक जो भी चैविस का पीछा कर रहा था वो हो सकता है कोई और नहीं बलके स्कालेट वीची हो और इस पोसेशन को वो ड्रिम वॉकिंग कहते हैं अस्ट्रेंज उससे बुक ओफ वैसांटी के बारे में पूचता है पर उसे चक्कर आने लगता है कालमोडो ने उसके ड्रिंक्स में कुछ म आदमी आता है और अपने चाको से डार्क होल्ड की बुक को लेकर दिश्ट्रॉय कर देता है जिसमें वो खुद भी मारा जाता है वांडा का दूसरे यूनिवर्स से कनेक्सन टूर जाता है वो देखती है कि बुक भी दिश्ट्रॉय हो चुका है वो गुस्से में वोंग को एक कॉपी थी जिसमें वह स्पेल लिखे हुए थे पर उसका असली पावर वेंडा कॉर में है पर वहां तक आज तक कोई पहुँच नहीं पाया है पर वांडा उससे कहती है कि ऐसा करने वाले वो लोग पहले होंगे इधर अस्ट्रेंज की जब आख खुलती है तो वो अपने आपको एक ग्लास सेल में पाता है चैविस भी उसके बगल वाली सेल में थी वो देखता है कि वहां क्रिस्टीन है वो उसे बताती है कि वो लोग उसके लैब में रिसर्च परपस के लिए लाए गये हैं क्योंकि वो किसी और उनिवर्स से आये हैं इसलिए वो लोग उसकी प डेमन ने उस पावर को हासिल किया था और फिर बाद में उसे डार्क होल्ड बुक में लिखा गया वांडा वहां लाइट जलाने लगती है तब ही चार बड़े मॉंस्टर उनकी तरफ बढ़ते हैं पर वो सब वांडा के आगे अपने आपको सरेंडर कर देते हैं ऐसा लगता ह वो लोग उसका ही इंतजार कर रहे थे इधर अस्ट्रेंज को इलिमिनार्टी के सामने पेस किया जाता है वहां हम कैप्टन कार्टर को दीखते हैं कुछ और भी सूपर हीरोज वां थे जैसे कि ब्लैक बोल्ट मिस मार्बल और फैंटास्टिक फोर के रिड रिचर्ड रिच उनके साथ उन्हें क्या करना चाहिए अस्ट्रेंज उनहें बताता है कि उनके ऊपर बहुत बड़ी प्रोब्लम आने वाली है अस्कारलेट वुच के रूप में रिचर्ड उसे बताता है कि ड्रीम वौकिंग को लेकर अस्कारलेट विच से उनके लिए ज़्यादव खत्र उसके उनिवर्श का डॉक्टर स्ट्रेंज था वो उनसे कहता है कि क्या वो उस्ट्रेंज जो थैनुस से लड़ता हुआ मारा गया तब ही वहाँ चाल साता है और कहता है कि इसे सच्चा ही बता देनी चाहिए वो बताते हैं कि वो सब थैनुस के साथ वार में थे पर अस्ट्रेंज हमेशा अपनी मर्जी से काम करता था उसने डार्क होल्ड की पावर ली और ड्रीम वाकिंग करना सुरू कर दिया पर एक दिन उसने उन सब को बुलाया और कनफेस किया कि वो ड्रीम वाकिंग कर रहा है और ऐसा करते हुए एक बार उससे गड़बड हो गई और उसकी वज़े से एक यूनिवर्स के सारे लोग मारे गए और उसे डर है कि उसकी वज़े से वो दुबारा ऐसी गलती कर सकता है उन सबने बुक ओफ वेसांटी की मदद से थैनों उसको मारा पर उनके सामने अभी भी दूसरा खत्रा मौजूद था डॉक्टर अस्ट्रेंज के रूप में इसलिए उन सबने ब्लैक बॉट की मदद से अस्ट्रेंज को खत्म कर दिया इधर वांग वांडा को समझाने की कोसिस कर रहा था कि वो चाकर भी सब कुछ कंट्रोल ही कर सकती पर वांडा उसे वहां के पहाड से नीचे फेक देती है और अपना पोजेशन सुरू कर देती है वो उस यूनिवर्स की वांडा को पोजेश करके अमेरिका चैविस के पीछे बेचती है इलूमिनाटी के लोग अपने बिल्लिंग में किसी के हमले की आवाज सुनते हैं वो कैमरे में देखते हैं वांडा ने उन पे हमला किया था वो सब उसे रोकने के लिए चले जाते हैं चालसा स्ट्रेंज से कहता है कि अगर वो इस सेल से बाहर आ पाता है तो वो बुक अव वसांटी को लेने जाए जो वहां मौजूद है और अमेरिका चैविस को किसी भी हालत में उस असकालेड विच से बचा कर रखे वांडा क्रिश्टीन की लैब की तरफ बढ़ रही थी वो उस रूम में पहुँचने ही वाली होती है कि उसके आगे सारे सूपर हीरो उसे रोकने के लिए आ जाते है रिचर्ट वांडा को रुख जाने को कहता है वो कहता है कि ब्लेक बोड उसे सिर्फ अपनी आवाज से खत्म कर सकता है पर ब्लेक बोड का पूरा मुही सील हो चुका था और वो अंदर ही अंदर अपनी आवाज से ही फटकर मर जाता है वो रिचर्ट को भी एक जटके में ही माय डालती है कैप्टन काटर और मिस मार्बल उस पे हमला करती है वो दोनों एक साथ उस पे हमला करके उसे रोकने की पूरी कोसिस कर रहे थे कैप्टन अपनी सेल्ड से उस पे हमला करती है पर वो उसकी सेल्ड को पकल कर जोर से उसी की तरफ फिकती है और उसकी वज़ा से वो भी मारी जाती है अब मिस मारबल सिर्फ अकेले ही बची थी वो अपनी पूरी त्यकत के साथ उस पे हमला करती है पर उसकी पावर को भी वांडा कुछी देर में खत्म कर देती है और वो दूर जाकर गिरती है वो तुरंत उस पर एक बड़ा सा अश्टैचू गिरा कर उसे भी मार देती है अश्ट्रेंज अपने आपको सेल से बहार निकालने के लिए मोडो को उकसाता है और वो जैसे उसे माने सेल के अंदर आता है अश्ट्रेंज उसे हरा कर वहां से बहार आ जाता है इधर क्रिश्टीन चैवी को सेल से बहार निकालने की कोसिस कर रही थी क्योंकि वो सेल जाम हो चुगा था वो उस गलास को तोड़ने के भी कोसिस कर रही थी तभी एक पंच से चैविस उस गलास को तोड़ देती है पर तब तक Wanda वहाँ आ चुकी थी तभी उसे रोकने वहाँ चाल साता है और उसके दिमाग से असकालेट विच को निकाने की कोसिस करने लगता है पर असकालेट विच उस पे भी हावी हो जाती है और उसकी गरदन मरोड कर उसे भी मार देती है तब तक अमेरिका और क्रिस्टीन वहाँ से भाग जाते हैं भागते वो उन दोनों को अस्ट्रेंज मिलता है क्रिस्टीन उन्हें लेकर बुक अफ वेसांटी के पास ले जाने लगती है वो लोग एक टरनल के थुरू जा रहे होते हैं और उनके पीछे वांडा आ रही होती है अस्ट्रेंज किसी तरह से वांडा को वहीं टरनल में दबा कर फसा देता है और वो लोग एक गेट के पास पहुंचते हैं जिसे सिर्फ डॉक्टर अस्ट्रेंज ही खोल सकता था वो उसे खोलने की कोसिस करता है पर उससे वो खुलती नहीं है क्रिश्टीन उसे अस्ट्रेंज के घड़ी देती है जिसकी मदद से वो उस गेट को खोल लेता है वो जगह स्पेस और यूनिवर्स के बीच के गैप का जंगसन था वहाँ बुक अफ वेसांटी रखी हुई थी अस्ट्रेंज जाकर उस बुक को अपने हाथ में ले लेता है तब ही चैविस को वांड़ अपनी तरफ खीचती है और वो अपने पावर से बुक अफ वेसांटी को भी डिश्ट्रॉई कर देती है वो चैविस को पकड़ कर उसकी पावर को निकानने लगती है और फिर से चैविस की डर की वज़ए से वहाँ मल्टी वर्सेस पोर्टल खुल जाते है जिसमें वो अस्ट्रेंज और क्रिस्टिन को फेक देती है और उसके बाद वो एक पोर्टल खुल कर चैविस को असकालेट विच के पास भेज़ देती है और इसके बाद असकालेट विच वांड़ से अपना पोजेशन हटा लेती है Wanda को जैसे ही अपना ध्यान आता है वो अपने बच्चों के पास बागती है और इदर स्कालिट विच्चा इसको उठा कर बीच में रख देती है क्रिश्टीन और स्ट्रेंज एक ऐसी यूनिवर्स में पहुँच जाते हैं जहां कई सारी यूनिवर्स आपस में कॉलाइड कर रहे थे वो दोनों उस यूनिवर्स के डॉक्टर स्टेंज से मिलने जाते हैं क्रिश्टीन को स्टेंज बाहरी छोड़कर अकेले ही उससे मिलने उसके घर जाता है वो उससे मिलकर अपने बारे में सब कुछ बताता है और अपने यूनिवर्स जाने में उसकी मदद मांगता है वो देखता है कि उसके पाश डार्क होल्ड की बुक है वो अस्ट्रेंज वहाँ से नीचे क्रिस्टीन को दिखता है और उससे पूछता है कि क्या तुम क्रिष्टीन के बिना खुस हो क्योंकि वो तो नहीं है और तब उसकी तीसरी आँख खुलती है वो कहता है कि वो उसे डार्क होल्ड बुक यूज करने देगा पर उसके बदले में उसे क्रिष्टीन उसे देना होगा अस्ट्रेंज उस पे हामला काने लगता है और वो दोनों वहाँ एक दूसरे से लड़ने लगते हैं और डॉक्टर अस्ट्रेंज के एक वार्ट से वहाँ का अस्ट्रेंज खिड़की को तोड़ता हुआ नीचे जाकर कोसिस कर रही थी अश्ट्रेंज डार्क होल्ड की मदद से देखता है कि वांडा अपने मकसद के काफी करीब है और तब अश्ट्रेंज ड्रीम वाकिंग करने का सोचता है वो क्रिस्टीन से कहता है कि वो उसकी बॉड़ी की पहुचा दीता है पर तब ही बहुत से डेमन सोल उस पे हमला करने लगते हैं वो डेमन्स कह रहे थे कि डेड बोड़ी को पोजेस करना माफी के काबिल नहीं है और बहुत सारे डेमन्स उस पे हमला करने लगते हैं क्रिष्टिन उसकी बॉड़ी को डेमन से बचाने की कोसिस कर रही होती है, वो वहाँ की सारे डेमन को फायर फ्लेम से खत्म कर देती है, और अस्ट्रेंज को जाकर समालती है, और कहती है कि वो उन डेमन स्पिरिट को अपने फायदे के लिए इस्तमाल करे, अस्ट्रेंज उन सारे डेमन स्पिरिट की मदद से उड़ता हुआ असकालेड विच के पास पहुँचता है वहाँ के चारों मांस्टर अस्ट्रेंज पे हमला करने के लिए आगे बढ़ते हैं पर नीचे से वांग एक को खीच कर वहाँ से नीचे गिरा देता है और बाकी तीनों को भी अस्ट्रेंज उस पहाँ से नीचे गिरा देता है वह वांडर पे उन डेमन्स को डाल देता है जिसकी वज़े से वांग उसे किसी तरह कंटोल कर लेता है वांग उससे कहता है कि वह ज़्यादा देर तक उसे समान नहीं पाएगा उसे चैविस की पावर को निकाल कर यूज़ करना होगा उनके पास और कोई रास्ता नहीं है अस्ट्रेंज चैविस की तरप बढ़ता है चैविस उसे कहती है कि वह अप समझ चुकी है कि उन्हें उसकी पावर क्यों चाहिए और वो अपने अंदर से उसे पावर निकाल लेने को कहती है पर अस्ट्रेंज उसे कहता है कि वो उसका पावर लेने नहीं आया है बल्कि उसे बताने आया है कि वो अपने आप पे भरोसा करे फिर वो अपने पावर को खुद कंट्रूल करने लगेगी और वो मिलकर अस्कालेट विच को हरा पाएंगे अमेरिका अपने पावर को कंट्रोल करने की कोसिस करती है तब तक वांडा भी छूट जाती है और वो अस्ट्रेंज पे हमला करके उसे मानने लगती है तब ही चैविस आकर उसे एक पंच देती है अब वो अपनी पावर को फील कर सकती थी वो लगतार वांडा को मानने लगती है और एक पोटल खोल कर उसे खोलते हुए लावे में गिराने वाली होती है पर वो रुख जाती है और कहती है कि वो उसके जैसा नहीं बन सकती और उसके सामने उसके दूसरे वर्जन वाला पोटल खोल देती है जहां उसके दोनों बच्चे उसे देखकर डरनने लगते है वहां उनकी मॉम वांडा आती है जिसे वो वहां से दूर फेक देती है और कहती है कि वो उनकी मॉम है वो दोनों बच्चे असकालेड विच पर चीजे फिक कर मानने लगते हैं और वो उससे डर कर छोपने लगते हैं वो उनके पास पहुंचकर कहते है कि वो उने हर्ट नहीं करना चाहती वो किसी को भी हर्ट नहीं कर सकती क्यूंकि वो एक मॉंस्टर नहीं है और वो वहीं बैटकर रोने लगती है उसकी दूसरी वर्जन वॉंडा उसके पास आती है और प्यार से उसके चेहरे पे हाथ फेरती है और तब 24 उस पोर्टल को बंद कर देती है वॉंडा को अब अपनी गलती का हैसास हो चुका था वॉंडा वहां के सब कुछ को तोड़ कर बरबाद कर देती है ताकि दोबारा कोई डार्क होल्ड को यूज ना कर पाए अस्ट्रेंज देखता है कि उसके पास की भी डार्क होल्ड की बुक डिश्ट्राइ हो गई है Wanda ने हर युनिवर्स के डार्क होल्ड को खत्म कर दिया था Wong और Chavis अस्टेंज को लेने के लिए वहां आ जाते हैं आगे हम देखते हैं कि America Chavis भी कमर ताज में सीखने की कोसिस कर रही है और इसी के साथ ये मुवी यहीं खत्म हो जाती है तो वीडियो अगर अच्छी लगे हो तो प्लीज दो लाइक और शेर दे वीडियो और प्लीज सब्सक्राब तो मैं चैनल और प्रेस देट बिल आकन